हेलो फ्रेंड, आप लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ताकतवर सब्ज़ी, kakode ki sabji. तो यहाँ पर मैंने ककोड़े को अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसको मुझे अच्छे से साफ़ करके इसका पानी सुखा लेना है। ककोड़ा सब्ज़ी में सबसे ज़्यादा ताकतवर और ये बरसात के मौसम में ही मिलता है। तो यहाँ मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है और कट करना शुरू करते हैं। तो यहाँ मुझको इसे लंबे आकार में कट करना है इस तरह से। पतला पतला और लंबे आकार में मुझे सारे ककोड़े को कट कर लेना है। इसी तरह से हम सारे ककोड़े को कट कर लेंगे और यहाँ पर मैंने लिया हुआ है प्याज। प्याज मुझको थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लेना है जिससे कि ककोड़े का कड़वापन ना आए। तो यहाँ मैंने प्याज को और ककोड़े को बराबर मात्रा में कट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के बाद इसमें डाल दिया है तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें ककोड़ा डाल दिए हैं। इसको पहले मुझे फ्राई करना है। तो इसको हम इस तरह से कंचली की सहायता से चलाते रहेंगे। तो यहाँ हमारा ककोड़ा फ्राई हो चुका है। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने सारे ककोड़े को प्लेट में निकाल लिया है। इसके बाद उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल और डाल देंगे। तेल हमारा गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है जीरा, थोड़ी सी सौंफ, थोड़ी सी अजवाइन, यहाँ लहसुन। सारी चीज़ों को पकने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है प्याज। प्याज को हम गोल्डन होने तक पकाएँगे। इधर मैंने लिए हुए हैं सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। और यहाँ हमारा प्याज भी पककर हो गया है तैयार। इसके बाद हम इसमें जो मसाले निकाल के रखे हुए थे उसको डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने गैस को धीमा कर दिया है और मसालों को थोड़ा सा पानी डाल के पका देंगे जिससे कि हमारे मसाले और अच्छे से पक जाएँ। तो यहाँ हमारे मसाले पककर तैयार हो गए हैं। इसके बाद हमने इसमें ककोड़े डाल दिए हैं तो इसको भी हम अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद इसमें मैंने डाल दिया है नमक। नमक को भी हम अच्छे से मिला देंगे ककोड़े में और हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। यहाँ मुझे गैस का फ्लेम धीमा रखना है। यहाँ पर मैं सब्ज़ी को चेक कर रही थी तो सब्ज़ी को अभी हम थोड़ी देर और पकाएँगे।
तो आप लोग देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी बनकर हो गई है तैयार। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप लोग इसको इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने डाल दी है थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। अगर आपके पास धनिया हो तो धनिया डालें। इसी के साथ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और हमें कमेंट करके बताएँ कि हमारी रेसिपी कैसी लगी।